मैं हूं नीरज और आप हैं shiksha sudhar के साथ। आज इस वीडियो में कुछ बड़े खुलासे होंगे। एस टीईटी 2019 notification case high court में होगा या सुप्रीम कोर्ट में होगा? पिछले दिनों मैं सुप्रीम कोर्ट पहुंचा था और एस टीईटी मुद्दा और CTET बीटेट मुद्दे को लेकर अधिवक्ता से बड़ी बात की। कुछ लोगों ने इसे अवसर समझा और वो भी मेरे पीछे पीछे सुप्रीम कोर्ट पहुंचे और जिस अधिवक्ता से मैंने बातचीत की उसी अधिवक्ता को पकड़ा और आम अभ्यर्थियों को अब बेवकूफ़ बना करके सुप्रीम कोर्ट केस के नाम पर अब चंदा उगाही का कार्य करना चाहते हैं। मुझे पता था कि भविष्य में ये होने वाला है। भैया कॉपी कॉपी होता है और ओरिजिनल ओरिजिनल होता है। ये ठग लोग पीछे पीछे सुप्रीम कोर्ट तो पहुंच गए, पर गूढ़ बात इन्हें समझ में आएगी, ये तो गोबर है, इन्हें कुछ पता भी नहीं है कि कैसे क्या करना है। ये केस कहाँ होगा और मैं सुप्रीम कोर्ट क्यों गया था, उस पर इस वीडियो में मैं बड़ा विश्लेषण दूंगा। पर पहले आपको बता दूं कि जो भी वाद है एस टीईटी 2019 नोटिफिकेशन का, वो हाई कोर्ट के डबल बेंच का होगा, ना कि सुप्रीम कोर्ट का। क्यों, इस वीडियो में आप जानेंगे। साथ में मैं सुप्रीम कोर्ट क्यों गया था और अधिवक्ता से मैंने क्यों मुलाकात की, और मैं लगातार ये क्यों कह रहा हूँ कि CTET बीटेट अभ्यर्थियों का केस 17 तारीख को सुप्रीम कोर्ट में है और सुप्रीम कोर्ट से CTET बीटेट को लाभ मिलेगा। मैंने कभी ये नहीं कहा कि Stet अभ्यर्थियों को सुप्रीम कोर्ट से लाभ मिलेगा। अधिवक्ता प्रशांत शुक्ला, जिन्होंने हमसे बातचीत के क्रम में पहले दिन ही ये कह दिया था कि STET 2019 नोटिफिकेशन का केस हाई कोर्ट के डबल बेंच से फैसला होगा, सुप्रीम कोर्ट से नहीं। आप जल्द से जल्द जाइए और हाई कोर्ट में वाद दायर कीजिए। ऐसे में हाई कोर्ट केस का ड्राफ्टिंग लगभग पूरा हो गया और हम उस पर कार्य कर रहे हैं, पर कुछ पादन यात्रा के लोग सुप्रीम कोर्ट पहुंचे और उसी अधिवक्ता से बातचीत का अंश आपको साझा करके कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में हम केस करने जा रहे हैं, ये आपको सरासर मूर्ख बना रहे हैं। ये ऐसे लोग हैं जो पिछले 4 सालों से आपको मूर्ख बनाकर आंदोलन के नाम पर ठगते हैं, कभी केस मुकदमे के नाम पर ठगते हैं। दिखावे पे मत जाइए, अपनी अकल लगाइए। ये केस हाई कोर्ट के डबल बेंच का है, जिसको नीरज और shiksha sudhar आगे बढ़ा रहा है। एस टीईटी नोटिफिकेशन का मुद्दा अलग है और मैं बार बार कह रहा हूँ कि CTET बीटेट का मुद्दा अलग है रिक्ति को लेकर और Stet का मुद्दा अलग है, पर कुछ छबड़ी लोग समझते नहीं और ऐसे में हर बात यूट्यूब पर खुलकर अगर बोल दिया जाए तो कुछ लोग आगे आगे कूदने लगते हैं, जैसा कि पादन यात्रा के लोग सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गए। पर आज अधिवक्ता का इंटरव्यू जो मैंने लिया था, एक अंश से आपको रूबरू कराते हैं। दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। ये केस हाई कोर्ट के डबल बेंच में आगे मैं बढ़ा रहा हूँ। सुनिए अधिवक्ता ने क्या कहा सुप्रीम कोर्ट के मुद्दे पर। एस टीईटी नोटिफिकेशन क्या हाई कोर्ट में होना चाहिए या सुप्रीम कोर्ट में? अधिवक्ता के जुबानी। चक्षु पब्लिकेशन के इस बड़ी पेशकश के बाद इंटरव्यू अधिवक्ता का। चक्षु पब्लिकेशन लेकर आया है CTET गाइड। CTET परीक्षा 2023 कक्षा 1 से 5 के लिए एकमात्र विश्वसनीय पुस्तक। बाल विकास, शिक्षा शास्त्र और हिंदी अंग्रेजी सहित 3000 से अधिक बहुवैकल्पिक प्रश्नों के साथ कक्षा 1 से 5 CTET 2023 CTET परीक्षा में यह पुस्तक सफलता की 100% गारंटी देती है। नवीनतम पैटर्न पर आधारित नवीनतम पाठ्यक्रम अनुसार एन पुस्तकों पर आधारित ये पुस्तक CTET 2023 कक्षा एक से पाँच के लिए रामबाण ये पुस्तक बाजार में बिकने वाले अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ है। इस पुस्तक के खरीद पर आकर्षक छूट और पुस्तक के संबंध में सुझाव के लिए चक्षु पब्लिकेशन ने आपके लिए एक संपर्क सूत्र उपलब्ध करा रखा है, जो कि आपके स्क्रीन पर है। इस वीडियो के DRISCRIPTION में इस पुस्तक के खरीद का लिंक भी है, आप सीधे लिंक पर क्लिक करके भी ये पुस्तक खरीद सकते हैं। इस पुस्तक के अलावा CTET की तैयारी को और बेहतर करने के लिए 2023 में चक्षु पब्लिकेशन का बड़ा धमाका इन आठ पुस्तकों के साथ संस्कृत, गणित, हिंदी, अंग्रेजी, पर्यावरण और बाल विकास सभी तरीके की विशेष तैयारी के लिए आप चक्षु पब्लिकेशन के इन पुस्तकों को भी खरीद सकते हैं। चक्षु पब्लिकेशन परीक्षा रूपी भंवर में आपका सारथी।
एक और सवाल हमारे पास है, बिहार में माध्यमिक उच्च माध्यमिक की बहाली ऐसा निकला कि अभ्यर्थियों को नियुक्त किया जाएगा, जो भी अभ्यर्थी परीक्षा में उत्तीर्ण होंगे, पर अंतिम समय में सरकार नोटिफिकेशन को ताक पे रख करके अब कह रही BPSC की परीक्षा दीजिए। ये सर माध्यमिक उच्च माध्यमिक एस टीईटी की मैं बात कर रहा हूँ, इस पर क्या कहेंगे? आपको मैंने ऐसे बताया भी है।
देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट के बड़े क्लियर जजमेंट्स हैं कि once you have started the process of selection you can not change the rules. तो अगर सरकार ने कोई भी एक नियम कानून बना करके एक वैकेंसी निकाली है तो बाद में उसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। अगर ऐसा कुछ हुआ है आपके साथ, आप उसको हाई कोर्ट में लेके जाइए बात और बताइए साहब ये मिड वे में चेंज नहीं कर सकते, इस पर सुप्रीम कोर्ट के बहुत सारे जजमेंट हैं, वो मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। तो आपको बेसिकली हाई कोर्ट जाना चाहिए।
आपने सुना, अधिवक्ता ने सीधे लफ्जों में कहा कि हाई कोर्ट जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में CTET बीटेट अभ्यर्थियों को मैं इसलिए जाने को कह रहा हूं क्योंकि छात्र शिक्षक अनुपात में रिक्ति का मुद्दा है और अगर कक्षा 6 से 8 में रिक्ति नहीं बढ़ी तो 1700 सीटों पर आगे बहुत सारे अभ्यर्थी फेल होंगे, कट ऑफ हाई होगा। तो मैं छात्र शिक्षक अनुपात में रिक्ति की बात करता हूं तो CTET बीटेट अभ्यर्थियों को कमर कसना चाहिए रिक्ति को लेकर के, जो सुप्रीम कोर्ट में आगे मैं बाकी एसटीटी का मुद्दा हाई कोर्ट के डबल बेंच में मैं बढ़ रहा हूं और कल के वीडियो में मैंने सब कुछ साफ किया है। पर ये पादन यात्रा वाले ये लगातार अपाम अभ्यर्थियों को 4 साल से बर्बाद कर रहे हैं और अब ये नीरज की देखा देखी सुप्रीम कोर्ट और अमेरिका के कोर्ट में जाएंगे। आगे मैं इसीलिए सभी बात खुल करके यूट्यूब पर नहीं बताता हूँ कि मैं क्या कर रहा हूँ, पर आज मैं माथा पीट रहा हूँ कि ये मूर्ख लोग एक बैनर तले नहीं आते और उल्टा पुल्टा कार्य करके पिछले 4-5 सालों से आपकी ज़िंदगी तबाह और बर्बाद कर रहे हैं। आप ये सोचिए कि 2012 सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट, जैसा कि अधिवक्ता ने भी बताया और आपने भी सुना है कि छात्र शिक्षक अनुपात में 6 महीने के भीतर स्कूलों में शिक्षकों की बहाली हो, पर सरकार ने क्या किया? सरकार ने आठ दस सालों में कोई बहाली नहीं की। अगर दो साल पहले इसी मुद्दे को लेकर सुप्रीम कोर्ट में उस कंटेम्प्ट के केस में अगर हम आगे बढ़ते तो लगभग लगभग सरकार को जिस तरह छठे चरण की बहाली सरकार ने खोली थी कंटेम्प्ट के केस के बाद ये बहाली भी खुल जाती और CTET बीटेट STET सभी को फायदा होता। पर आम अभ्यर्थियों को आंदोलन के नाम पर भड़काकर कुछ लोगों ने चंदा उगाही की चार सालों से, और अब जब नीरज कोई कार्य कर रहा है तो कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, पर कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट होता है, ओरिजिनल ओरिजिनल होता है, ये समझना होगा। और SHIKSHA SUDHar खबर ही नहीं खबर की हकीकत भी और कार्य नहीं कार्य की हकीकत भी दिखलाता है। ऐसे में आपने अधिवक्ता को आज सुना STET मुद्दे पर कि हाई कोर्ट में जाइए, सुप्रीम कोर्ट नहीं। और ये मूर्ख लोग अभ्यर्थियों को भड़का करके सुप्रीम कोर्ट के नाम पर चंदा उगाही कर रहे हैं। ये कुछ नहीं है, ये अभ्यर्थियों को बस मूर्ख बना रहे हैं। इसीलिए मैं सब बात खोल कर नहीं कहता। अगर मैं सब बात खोल के कह देता तो आज ये पादन यात्रा वाले अपने आप को गलत साबित नहीं करते सुप्रीम कोर्ट दौड़ के। दौड़ो कहाँ तक दौड़ते हो? नीरज अपना कार्य कर रहा है, SHIKSHA SUDHar अपना कार्य कर रहा है, एस टीईटी नोटिफिकेशन का पालन होगा और STET 2019 अस्सी हज़ार चार सौ के साथ इंसाफ होगा। इसके लिए मैं कार्य कर रहा हूँ। आगे आपको पादन यात्रा गैंग के साथ रहना है या नीरज के साथ, ये आप तय कीजिए। अधिवक्ता प्रशांत शुक्ला ने मुझे तीन दिन का समय दिया, तीन दिन उन्होंने इस संबंध में गहरा विश्लेषण किया, एक घंटे की बात नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट बहुत कई जजमेंट्स में बोल चुका है कि जहाँ पर सर्विस लॉ आता है बड़ा क्लियर है, once you have started the process of selection you can not change the rules in mid. तो सरकार ऐसा नहीं कर सकती, अगर एक बार उसने प्रोसीड किया है तो उसको एडवर्टीजमेंट फुलफिल करना पड़ेगा। अगर वो ऐसा नहीं करती तो आप लोगों को कोर्ट का सहारा लेना चाहिए। नंबर दो, अगर सरकार ने कैंसिल नहीं किया है वो एडवर्टीजमेंट, it means वो एग्जिस्टेंस में है और सरकार को एक टाइम बाउंड मैनर में कायदे से वो वैकेंसी पूरी करनी चाहिए। ठीक है, अगर कैंसिल नहीं हुआ है तो, और जहां तक आपने बताया अभी तक वो कैंसिल नहीं हुआ है इसलिए वो अभी भी एग्जिस्टेंस में है, तो आपको कोर्ट का सहारा इसमें लेना चाहिए।
सर, जैसा कि मैंने आपको दो तीन केसों का भी जजमेंट दिखाया था और अभ्यर्थी कह रहे हैं कि हम पीछे भी कोर्ट गए लेकिन कुछ मिला नहीं, क्या लगा उन ड्राफ्ट को देख करके?
देखिए, मुझे लगता है ठीक से आपकी बात वहाँ रखी नहीं गई है। अगर आप शायद ठीक से रखते तो वहाँ पे, क्योंकि जजमेंट आप चाहे दोनों ही आप उठा के देखिए, उसमें सब्सटैंटिव वे में कुछ क्लियर हो नहीं पा रहा है कि आपका केस था क्या और आप चाहते क्या थे कायदे से। प्रेयर तक मुझे ढंग से समझ में नहीं आ रही है। ठीक है, तो वो आ, मुझे लगता है कि केस ठीक से आपका नहीं लड़ा गया, अगर शायद लड़ा गया होता तो आपको कुछ ना कुछ मिलता।
तो आगे सर अब आशा करते हैं कि आगे आपके द्वारा जो आप कहना सत्रह तारीख का जो डेट है उसमें अभ्यर्थियों को कुछ ना कुछ इंसाफ मिले, क्योंकि पूर्व में भी आपने बिहार के अभ्यर्थियों के लिए बहुत कुछ किया और जैसा कि आपने झारखंड का मुद्दा भी बताया। तो सर इन्हीं शब्दों के साथ कि आगे अभ्यर्थियों को इंसाफ आप दिलाएंगे, आपसे हम विदा लेते हैं। धन्यवाद सर कि कीमती समय आपने दिया।
Thank you thank you.
ये मूर्ख लोग हैं जो अभ्यर्थियों के पैसे पर, अगर अभ्यर्थियों ने चंदा दिया और उस पैसे पर अगर ये सुप्रीम कोर्ट गए हैं तो चंदा देने वाले एक बार ज़रूर सोचे कि इन लोगों की असलियत क्या है, ये लोग कौन है। मैं किसी पर टीका टिप्पणी नहीं करना चाहता, पर जो स्थिति बनी है और आपसे चंदा उगाही का जो धंधा होने वाला है, इस पर यह वीडियो मैंने बनाया है। आगे हाई कोर्ट के डबल बेंच में मैं वाद को आगे बढ़ा रहा हूँ और आज मैं खुलकर ये बात आम अभ्यर्थियों को बता रहा हूँ ताकि आप आम अभ्यर्थी गलत लोगों के चक्कर में ना पड़े। अगर आप बिहार के बाहर के प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी कॉलेजों से B Ed, D El Ed, M Ed, P G, P H D की पढ़ाई करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। जल्द ही बिहार में बीलिस और एमलिस के आधार पर लाइब्रेरियन के बड़े पैमाने पर बहाली होने वाली है। लाइब्रेरियन का कोर्स भी आप कर सकते हैं। साथ में प्लस टू एस टीईटी का आगाज़ भी होने वाला है। ऐसे में अगर आप बीएड हैं और अभी तक आपने पीजी नहीं किया है तो आप स्क्रीन पर दिए नंबर पर संपर्क करके पीजी की पढ़ाई पूरी कर सकते हैं प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी कॉलेजों से। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, साथ देने के लिए। शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।